हेलो गाइस, आज अपन डिस्कस करेंगे महाकषाय की ट्रिक के बारे में। तो जैसा कि आप सबको पता है कि 50 महाकषाय हैं, प्रत्येक महाकषाय में 10 द्रव्यों का वर्णन किया गया है, तो कुल मिलाकर के 50 महाकषाय हैं और 500 ड्रग्स हैं हमारी। तो हम इसको पांच पार्ट में कवर करेंगे। तो फर्स्ट पार्ट में हम 10 महाकषाय देखेंगे और उनकी ट्रिक्स को समझेंगे, ठीक है। तो हमें 10 महाकषाय कौन कौन से देखने हैं उसके बारे में देख लेते हैं। पहले जीवनी महाकषाय के बारे में देखना है, शुक्रजनन, लेखनी, बृहणीय, बल्य, दीपनीय, शूल प्रशमन, शोथहर, मूत्र विरेचनी और स्तन्य जनन महाकषाय के बारे में देखना है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम जीवनी गण महाकषाय के बारे में। तो देखिए जीवनी गण महाकषाय में 10 ड्रग्स आती हैं। कौन कौन सी? जीवक, ऋषभक, मेदा, महामेदा, काकोली, क्षीर काकोली, माशपर्णी, मुदकपर्णी, जीवंती और मुलैठी। तो देखिए अगर आपको अष्टवर्ग याद है तो अष्टवर्ग में 8 द्रव्य आते हैं, जीवक, ऋषभक, मेदा, महामेदा, काकोली, क्षीर काकोली, रिद्धि और विद्धि। तो अगर आपको अष्टवर्ग के द्रव्य याद हैं तो उसके 6 द्रव्य जीवक, ऋषभक, मेदा, महामेदा, काकोली, क्षीर काकोली, और बचेंगे सिर्फ आपके 4 द्रव्य माशपर्णी, मुदकपर्णी, जीवंती और मुलैठी। और दूसरे तरीके में हम पेयर्स में अलग कर लेते हैं। तो इसमें जीवनी गण महाकषाय में 3 पेयर्स बताए गए हैं। तो मेदा का पेयर है उसमें मेदा और महामेदा है, काकोली का पेयर है उसमें काकोली और क्षीर काकोली है, और पर्णी, तो उस पर्णी का पेयर में मांस पर्णी और मुदक पर्णी बताया गया है। तो इस तरीके से 6 द्रव्य आपको याद हो गए, बचे 4 द्रव्य। तो 4 द्रव्य को आप कैसे याद कर सकते हैं? ज से आएंगे आपके 2, तो जीवक और जीवंती, तो इस तरीके से आपको याद हो जाएंगे 8, और आपके फिर 2 ही बचेंगे, एक मुलैठी बचेगा और एक ऋषभक बचेगा। तो इस तरीके से आप जीवनीगण महाकषाय को याद कर सकते हैं। फिर बात करते हैं हम शुक्रजनन महाकषाय की। तो देखिए इसमें कौन कौन से द्रव्य आते हैं। तो इसमें आता है जीवक, ऋषभक, मेदा, काकोली, क्षीर काकोली, माशपर्णी, मुदकपर्णी, वृद्ध रूहा, कलिंग और जटिला। तो देखिए इसमें स्टार्टिंग के 7 द्रव्य जो हैं ये वही सेम टू सेम द्रव्य हैं जो हमने अभी जीवनीगण महाकषाय में याद किए। मतलब अगर आपको जीवनीगण महाकषाय याद है तो आपको शुक्रजनन महाकषाय के 7 द्रव्य तो ऐसे ही याद हो गए, बचे 3 आपके। तो कौन कौन से 3 बचे आपके? वृद्ध रूहा, कुलिंग और जटिला। तो इन 3 को याद करने के लिए हमने एक ट्रिक बनाई है, वृद्ध जटिल ने कुली किया। तो देखिए वृद्ध से आ जाएगा वृद्ध रूहा, जटिल से आ जाएगा अपना जटिला, और कुली किया से कुली से आएगा आपका कुलिंग। तो इस तरीके से आप शुक्रजनन महाकषाय को याद कर सकते हैं। फिर बात करते हैं हम बृहणीय महाकषाय की। तो बृहणीय महाकषाय में कौन कौन से द्रव्य आते हैं उसको देख लेते हैं। तो इसमें आते हैं क्षीर विदारी, विदारी कंद, ऋष्यगंधा जिसको विधारा कहते हैं, अश्वगंधा, काकोली, क्षीर काकोली, श्वेतबला, पीतबला, राजछवक और वन कपास जिसको भारद्वाजी कहते हैं। तो देखिए इसमें 3 पेयर हैं। पहला पेयर है काकोली का, जिसमें आता है काकोली और क्षीर काकोली। तो काकोली और क्षीर काकोली हम दोनों में पढ़ के आ चुके हैं। अभी अभी हमने पढ़ा है जीवनीगण महाकषाय और शुक्रजनन महाकषाय।
ठीक है, दूसरा पेयर है इसमें बला का, तो बला में आ जाएंगे श्वेत बला और पीत बला। तीसरा पेयर है विदारी का, तो विदारी में आपकी आ जाएगी क्षीर विदारी और विदारी कंद। तो इस तरीके से आपको छह द्रव्य तो याद ही हो जाएंगे। अब आपके चार द्रव्य बचे, कौन कौन से बचे? ऋष्यगंधा, अश्वगंधा, राजछवक और वन कपास। तो इसको याद करने के लिए हमने एक ट्रिक बनाई है, राजा भरद्वाज अश्व से ऋषि के पास गए। तो देखिए राजा से आ जाएगा आपका राजछवक, भरद्वाज से आ जाएगा भरद्वाजी या फिर वन कपास, अश्व से आ जाएगा आपका अश्वगंधा और ऋषि से आ जाएगा आपका ऋष्यगंधा। ठीक है, अगर आप इसी ट्रिक में बला वाले प्रेयर को, जिसमें आता है श्वेत बला और पीत बला, इसको भी ऐड करना चाहते हैं तो देखिए कैसी होगी ट्रिक। राजा भरद्वाज अश्व से ऋषि के पास बल प्राप्त करने गए, तो बल से यहाँ पर दो बल आ जाएंगे, श्वेत बला और पीत बला। तो इस तरीके से आप बृहणी महाकषाय को याद कर सकते हैं। फिर बात करते हैं हम लेखनी महाकषाय की। तो लेखनी महाकषाय में कौन कौन से द्रव्य हैं उनके बारे में देख लेते हैं। तो इसमें आते हैं मुस्त, कुष्ठ, हरिद्रा, दारू हरिद्रा, वचा, अतिविषा, कटुरोहिणी, चित्रक, चिरबिल्व और हेमवत्य। तो देखिए इसमें दो पेयर हैं, एक तो वचा का पेयर है जिसमें वचा और हेमवत्य मतलब श्वेत वचा आता है, और दूसरा हरिद्रा का पेयर है जिसमें हरिद्रा और दारू हरिद्रा आता है। तो इस तरीके से आपको चार द्रव्य याद हो जाएंगे। बचे आपके मुस्त, कुष्ठ, चित्रक, चिरबिल्व, अतिविषा और कटुरोहिणी। तो इसको किस तरीके से आप याद करेंगे कि मुस्त, कुष्ठ और चित्र ने कटु रस का सेवन अति चिरकाल तक किया। तो देखिए इसमें मुस्त, कुष्ठ और चित्र, तो इस तरीके से आपके तीन तो ऐसे ही हो जाएंगे, मुस्त, कुष्ठ और चित्र से आपका आ जाएगा चित्रक, और कटु रस से आ जाएगा, कटु से आ जाएगा आपका कटु रोहिणी, और अति से आ जाएगा आपका अतिविषा, और चिरकाल से आ जाएगा चिरबिल्व। तो इस तरीके से आप लेखनी महाकषाय को याद कर सकते हैं। फिर बात करते हैं हम बल्य महाकषाय की। तो देखिए बल्य महाकषाय में कौन कौन से द्रव्य आते हैं। इसमें आता है आपका इंद्री, ऋषभि यानी कि केवाच, ऋष्य प्रोक्ता यानी कि मांसपर्णी, अश्वगंधा, शतावरी, पयस्या, बला, अतिबला, स्थिरा और रोहिणी। तो इसकी ट्रिक देख लेते हैं। इसकी ट्रिक है रोहिणी अश्व को मांस और पयस्या देकर सवार होकर इंद्र ऋषि के पास बल स्थिर करने गई। तो देखिए रोहिणी एक लड़की है जिसने आज सुबह को अपने अश्व को मांस और पयस्या खिलाया, उसके बाद उसी अश्व में वो सवार होकर इंद्र ऋषि के पास अपने बल को स्थिर करने गई है। तो देखिए रोहिणी से आपका आ जाएगा रोहिणी, अश्व से आ जाएगा अश्वगंधा, मांस से आ जाएगा मांसपर्णी, पयस्या से आ जाएगा आपका पयस्या, सवार से आ जाएगा शतावरी, और इंद्र से आ जाएगा इंद्री, ऋषि से आ जाएगा ऋषभि यानी कि केवाच। स्थिर किया, बल को स्थिर किया, तो बल से आपके दो बल आ जाएंगे, एक बला और अति बला, और स्थिर से आपका आ जाएगा स्थिरा। तो इस तरीके से आप बल्य महाकषाय को याद कर सकते हैं।
फिर बात करते हैं हम दीपनी महाकषाय की। तो दीपनी महाकषाय के द्रव्य देख लेते हैं। इसमें आता है पिप्पली, पिप्पली मूल, चव्य चित्रक, शुंठी, शुंठी यानी कि अदरक, ठीक है। फिर आता है अपना अम्लवेतस, मरीच, अजमोदा, भल्लातक अस्थि और हींग। तो इसकी ट्रिक देखिए, षडूषण बाह। तो षडूषण में अपने आते हैं पिप्पली, पिप्पली मूल, चव्य चित्रक और शुंठी और मरीच। तो इस तरीके से आपको षडूष्ण भी याद हो जाएगा और बाह से आ जाएंगे बी ए ए एच। तो बी से आपका आ जाएगा भल्लातक अस्थि, ए से आपका आ जाएगा अम्लवेतस, ए से आपका आ जाएगा अजमोदा और एच से आ जाएगा हींग। तो इस तरीके से आप दीपनी महाकषाय को याद कर सकते हैं। फिर बात करते हैं हम शूल प्रशमन महाकषाय की। तो शूल प्रशमन महाकषाय में कौन कौन से द्रव्य आते हैं वो देख लेते हैं। इसमें भी वही आते हैं, षड उष्ण तो आते ही हैं, पिप्पली, पिप्पली मूल, चव्य चित्रक, शुंठी और मरीच। और बाकी के चार द्रव्य कौन से हैं? अजगंधा है, अजाजी है, अजमोदा है और गंडीर है। तो इसकी ट्रिक भी देखिए सेम ही है, षडूष्ण गा मतलब जी के बाद ट्रिपल ए, तो जी से आ जाएगा गंडीर, ए से आ जाएगा अजगंधा, ए से आ जाएगा अजमोदा और ए से आ जाएगा अजाजी। तो इस तरीके से आप शूल प्रशमन महाकषाय को भी याद कर सकते हैं। फिर बात करते हैं हम शोथहर महाकषाय की। तो शोथहर महाकषाय में कौन कौन से द्रव्य हैं वो देख लेते हैं। इसमें आता है आपका पाटला, अग्निमंथ, श्योनाक, बिल्व गंभारी, कंटकारी, बृहति, सालपर्णी, प्रश्नपर्णी और गोक्षुर। तो इसकी ट्रिक के बारे में देखते हैं। तो इसकी ट्रिक है दस मूल के द्रव्य। इसकी कोई ट्रिक नहीं है, इसमें पूरे के पूरे द्रव्य हमारे दस मूल के आते हैं। अब दस मूल में कौन कौन से होते हैं? तो दस मूल में लघु पंचमूल के द्रव्य होते हैं पाँच और बृहत पंचमूल के द्रव्य होते हैं पाँच। तो इस तरीके के हमारे दस मूल के दस द्रव्य पूरे शोथहर महाकषाय में आते हैं। तो देख लीजिए कि बृहत पंचमूल में कौन कौन से द्रव्य आते हैं। तो इसमें आता है बिल्व गंभारी, अग्निमंत, श्योनाक और पाटला। और लघु पंचमूल में आते हैं हमारे बृहति कंटकारी, शालपर्णी, प्रश्नपर्णी और गोक्षुर। तो इस तरीके से आपको बृहद पंचमूल भी याद हो जाएगा, लघु पंचमूल भी याद हो जाएगा। आपको ये भी पता चल जाएगा कि दस मूल में बृहद पंचमूल और लघु पंचमूल के द्रव्य आते हैं और वो कौन कौन से होते हैं, और इसी से आपको शोथहर महाकषाय भी याद हो जाएगा। फिर बात करते हैं मूत्र विरेचनीय महाकषाय की। तो देखिए मूत्र विरेचनीय महाकषाय में कौन कौन से द्रव्य हैं। तो इसमें है कुश, काश, दर्भ, गुंद्रा और इतकट मूल, वृक्षादनी, वसुक, वशेर, पाषाण भेद और गोक्षुर। तो इसकी ट्रिक देखिए, सबसे पहले तो इसमें पांच जो हैं तृण पंचमूल के द्रव्य आते हैं। तो कुश, काश, दर्भ, गुंद्रा और इतकट मूल। मूत्र विरेचनी महाकषाय में तृण पंचमूल के पांच द्रव्य आते हैं। तो पांच द्रव्य आपको ऐसे याद हो जाएंगे और बचे के पांच द्रव्य आप कैसे याद करेंगे, तो उसकी ट्रिक है थ्री वी पी जी. तो तीन वी कौन कौन से हैं इसमें, तो देखिए वृक्षादनी, वसुक और वशेर, ये तीन वी आपको ऐसे याद हो जाएंगे। और पीजी से आ जाएगा, पी से पाषाण भेद और जी से आ जाएगा गोक्षुर। तो इस तरीके से आप मूत्र विरेचनी महाकषाय को याद कर सकते हैं।
फिर बात करते हैं हम स्तन्य जनन महाकषाय की। तो स्तन्य जनन महाकषाय में कौन कौन से द्रव्य आते हैं उनको देख लेते हैं। तो इसमें आता है कुश, काश, दर्भ, गुंद्रा, इतकट मूल, जो कि तृण पंचमूल है, शाली, षष्टिक, कतरण, वीरण और इक्षु बालिका। तो देखिए पांच द्रव्य तो तृण पंचमूल के ही है, कुश, काश, दर्भ, गुंद्रा और इतकट मूल, ये हमने अभी मूत्र विरेचनी महाकषाय में भी देखा। तो अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि तृण पंचमूल के द्रव्य कौन कौन से महाकषाय में दे रखे हैं, तो पहला तो मूत्र विरेचनी महाकषाय और दूसरा स्तन्य जनन महाकषाय। तृण पंचमूल के आपको पांच द्रव्य याद होने से आपको ये भी पता चल जाएगा कि मूत्र विरेचनी महाकषाय में पांच द्रव्य तृण पंचमूल है और स्तन्य जनन महाकषाय में भी पांच द्रव्य तृण पंचमूल के हैं। तो तृण पंचमूल के द्रव्य याद होने से आपको मूत्र विरेचनी महाकषाय और स्तन्य जनन महाकषाय के पांच पांच द्रव्य तो ऐसे ही याद हो जाएंगे। उसके बाद पांच द्रव्य, तो पांच द्रव्य हमने मूत्र विरेचनी महाकषाय में देख लिया थ्री वी पी जी से, और स्तन्य जनन महाकषाय में वो पांच द्रव्य की ट्रिक हमने बनाई है, वो ट्रिक है वीरण को शाली षष्टिक और इक्षु दिया। तो वीरण से आपका वीरण आ जाएगा, को से हमने यहाँ पर कतरण लिया है, शाली षष्टिक हो जाएगा और इक्षु से आ जाएगा इक्षु बालिका। तो इस तरीके से आप स्तन्य जनन महाकषाय को याद कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने आज दस महाकषाय की ट्रिक्स देखी। आगे की दस महाकषाय की ट्रिक हम नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe our YouTube channel Ayurvedic formulation. Thank you for listening.